वहां पर देखो गुड़नखंड परमिये की हेडिंग पड़ी है और यह क्या है यहां पर मैं लिख देता हूं कहरा कि यदि पी आफ यक्स गात यन is greater than or equal one वाला एक बहुपद हो देखो यह है गुड़नखंड परमिये ठीक है लिखो इसे या समझो मतलब यह एक परमिये है जो कि आपके लिए most important है राहु ले आदो जी गुड़ इबनिंग बर चपड़ाई कर लो बाबू ठीक है और एक कोई वास्तविक संख्या होतों और ए कोई वास्तविक संख्या का मतलब real number हो तो क्या होता है वो मैं दिखा रहा हूँ ठीक है देखो ध्यान से कोई वास्तविक संख्या होतों होतों देखो यहां से समझो अगर यह ऐसी condition होती तो इसमें दो मतलब फर्मूले बनते हैं वो आपको याद करना है समझ के चलना है तो पहला x-a p of x का एक गुडनखंड होता है p of x का एक गुडनखंड होता है तो को मैं हटता हूँ इसका स्क्रीन साट कर लेना ठीक है कि देखो बच्चा यह समझने वाला पॉइंट है अभी मैं इसको समझाओंगा जब question करवाओंगा question करवाओंगा तो इसको करवाओंगा ठीक है रूबी देवेदी कुछ समझ में आ रहा है तुम्हें कि नहीं आ रहा है न आगे लिखो यदि पी आफ एक्वल जीरो हो लिखो और यहां लिखो दूसरा सिकंड लिखो यह पहला कंडिशन है कि यदि एक्स माइनस ए और पी आफ एक्स का एक गुडण खंड होता एक बुडण होता है तो क्या होता बच्चात ही आफ mez the UK क्या अ कि जीरो होता है जीरो होता है तो है कि यज्यक्त कंडिशन में पुड़ेखो दूसरा लिखो है यदि पी आफ एक्वल 0 यह होता है हो तो देखो इसमें दो कंडिशन बनती है बच्छा गुडन खंड परमिये में कह रहा है कि यदि पी आफ ए घाद एन इच ग्रेटर देन आर इकोल वाला बहुपद हो मतलब कहने का यह है कि जो बहुपद हो वो एक घाद का हो एक घाद से जो है बहुपद का जो म यह जब कुश्चन लिखूँगा तो सब पर क्लियर हो जायेगा ठीक है एकदम क्लियर होजाएगा डॉंट वरही चलो अ कि इसको लिख लो बस लिख लो अभी इसका काम लगेगा कि अगर यह 0 हो तो x-a x-a p of x का एक गुड़नखंड होगा देखो मैं अब समझा रहा हूं तुम्हें समझो यह तो वैसे कह रहा है कि यह दी हाँ फलाने फलाने के बाफ हैं तो उनके बेटवा होंगे दूसरा यह दी फलाने फलाने बेटवा है तो उनके बाफ होंगे यह तुम्हें कम समझ में आयोगा ऐसे समझ लो कि जैसे मालो हमारे पिता जी है हम है तो यह पहला यह कहना चाहता है कि x-a p of x का एक है यह दी हमारे पिता जी हमारे पिता है यह तुम्हें कम समझ में आयागा थोड़ा साब कुस्टन करवाएंगे तो समझ अच्छे से इसका screen साथ ले लो ठीक है समझ लो इसको चलो यह दो कंडिशन होती है बेटा ठीक है यह क्या होता है यह दो कंडिशन होती है अब इसका प्रूफ करना है ठीक है अब इसको प्रूफ भी करना है ना परमिये है तो जरूर यह करना प्रूफ को देखो आपने सेसफल परमिये पढ़ा था रिमाइंडर थोरम में प्वी आफ यक्स इक्वाल यक्स माइनस ए इंटू क्यू आफ एक्स पढ़ा था ना और इंटू आर आफ एक्स बोलो पढ़ा था कि नहीं बच्चा अरे ऐसे समझ लो भाई कि भाज ये बराबर ये क्या था बाज़क गुड़े भागफल दन सेसफल ये होता है होता है कि नहीं होता ना बच्चा तो ये होता है तो भाई सीधी सी बात है अगर ये होता है तो फिर प्रावलम क्या है क्या सम से आये अगर यह होता है तो तुम्हें काम करो हमें पता है कि हमें क्या करना है गुड़नखंड पर्मिय करना है और गुड़नखंड पर्मिय में क्या होता राफ एक्स जीरो होता है बैसी सीधी सी बात है जीरो होता सेस्पल की नहीं कैसे देखो समझो समझो बिटा यहां समझ तो इसे हम ऐसे लिख सकते हैं 35 बराबर 7 गुड़े 5 बोलो लिख सकते हैं कि नहीं यहां पर प्लस 0 लिखना जरूरी नहीं है प्लस 0 लिखना जरूरी नहीं है तो अगर हम गुड़नखंड परमिय पढ़तेंगे तो उसमें यह आर जो है हमेसा 0 होगा फेसपल हमेसा क्या होगा जीरो होगा तो हमें इस जीरो से कोई मतलब नहीं है हमें इस सुनने से कोई मतलब नहीं है हमें सिर्फ इतने से ही मतलब है तो बच्चा अगर इतने से मतलब है तो यह आपका हो जाएगा जीरो ठीक है आराफ एक्स क्या हो जाएगा बेटा यह 0 हो जाएगा आप लोग कलास को लाइक करो भाई मैं देख पा रहा हूं ऐसे मज़ा नहीं आ रही है जान लो फिर मैं पढ़ाओंगा नहीं कलास को आप सभी बच्चे लाइक करो बीना देर करें बीना कुछ कहें ऐसे अच्छा नहीं लग रहा है चलो लाइक और सेयर तुरंट अपने दोस्तों को सेयर कर दो सभी तुरंट भाई देर ना करो बाबू ऐसे मज़ा नहीं आ रही बिलकुल एकदम दिल से निकलने वाली बाते बोल रहा हूं चलो फटाफट कर दो जब यह जीरो हो जाएगा तो आपका यह खतम हो जाएगा इससे कोई मतलब है नहीं तो आपका क्या बनेगा यह आपका में फार्मूला बन रहा है यह आपका गुडणखंड परमिये यह है फैक्टर थेरम लेकिन इसको ऐसे अप बात खाया हो कि नहीं खाया होना सभी जाल रोटी खाया हो मतलब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं उसको बनाते हैं दाल बना लेते हैं उसको फ्राइब रही करते हैं थोड़ा तड़का पड़का लगाते हैं अच्छा बनता है वैसे ही इसको थोड़ा सा भी और मेंटेनेंस कर ले लो मैं सामने से हट गया हूँ हो गया चलो तो अब इसको मिटाते हैं अब जब हम कुश्चन करने लगेंगे तब आपको एकदम दिमाग में समझ में आ जाएगा जब तक कुश्चन ना करोगे ना समझ में आएगा ठीक है मीरा बर्मा जी कुछ समझ में आ रहा है मीरा बर्मा अखिलेस सोनाली तुम तो किवल बात करने में लगी हो और आदित्य सर्मा बेटा तुम्हारे तो भगवानी वालिक है पढ़ लो भी पढ़ने का टाइम है ऐसा नहीं कि कोई नहीं देख रहा है तुम्हारे ये गब सब में सब देख रहा हूँ जो तुम कर रहे हो सब देख रहा हूँ अभी तुम्हारा भी अब बनाते हैं रुको रुको एक सेख नालायक है देखो यह पढ़ने आए पता नहीं लड़के हैं कि लड़की हैं क्या हैं लेकिन इनको पढ़ाई इस कोई मतलब भी नहीं बलग करो जो नहीं पढ़ने वाले इने बलग करो अब एक एक जामपल देखो एक जामपल देखो सिद्ध कीजिये या फिर प्रूब्ड कीजिये x-1 pris einfach App किया श्याख एक स्कॉर प्लस x orchest म इनस टूब्ड कीजिये एक याख स्क्वाइर एक र्लस एक स्माईनस 2 का एक गुणुद थिरह सो नहीं कहता है कि आप करना सिद्ध करना है कि x-1 दिये गए बहुपद x-2 का एक गुड़नखंड है मतलब प्रूब कीजिए x-1 इस आफ फैक्टर आफ इसमें हम लोग फैक्टर अप्लाई करेंगे कैसे करते हैं वह देखो द्यान से चलो समझो यहां से बच्चा जैसे आप रिमांडर ठेयों रिमांडर ठेयों जैसे करें बिटा एकदम वह ऐसे होगा सेम टू सेम वह ऐसे ही होगा ठीक है अब जो गुड़नखंड परमिये में कि जो गुड़नखंड है उससे सुन्यक निकाल लेंगे अगर यह सुन्यक निकाल करके वह मान रख देते हैं अगर यह सुन्य हो जाता है तो इसका गुड़नखंड है अन्यथा नहीं है जैसे एक चोटा सा एक्जम्पल देख लो बिटा अगर मैं बोलूँ कि संख्या 12 संख्या 12 है तो क्या 3 इसका गुड़नखंड है या नहीं है सब ही बच्चे बताओ संख्या 12 का जो गुड़नखंड है वो 3 है या नहीं है Yes या No बोलो इंडियन गेमर बच्चा आ रहा समझ में मनोज सिंग जेतन यादो संक्या बारा का गुड़नखंड तीन है कैसे जानेंगे देखो बेटा इसको भाग करेंगे इसको भाग करेंगे तीन चोग बारा यह घटाने पर सुनना आ गया ना यह नहीं सेसपल जीरो आ गया मतलब क्या रहा है इसका गुड़नखंड है लेकिन एक सिकंड के लिए सोचो कि अगर मैं तुमसे बोलता कि बेटा यह बताओ कल्लूलाल कि फलाने जो है ना चच्चा इनका गुड़नखंड साथ है क्या बोलो है की नहीं ममता समझ में आ रहा है कुना ले आदो आरा कुछ समझ में सिमान्सू प्रतिमाविश कर्मा मुकेस एक तुमें भी समझ में आ रहा है तो देखो साथ से जब भाग करोगे चच्चा को तो यह संतुष्ट नहीं होने वाले है सहां ज्यार तो यहां से क्लेयर होता है यहां सी क्लेयर हो रहा है कि अस प्र impanricism का से सथ जाए encompass है क्लदकित देखे करने पर 12 जीरो नहीं है इसनले गुर्णकंड नहीं है तो बस वही प्रकृ किरिया हमें को इक है समाझ में आ रहा है न सänger हम इसको किया करते हैं सुनने के बराबर करते हैं यहां سے आक्ष कमान निकालते हैं अभी हिमान लाकर के इसमें रखेंगे इसको मान लेते हैं ठीक है माना पीआफ एक्स बराबर ये जो भी आपका दिया है इसको पीआ यके के बराबर मान लोगे बच्चा बस अब यक्स कमान रखना है यहां से आया है रख लो अगर जीरो हो जाएगा तो है नहीं होगा तो नहीं है नीचे दिख रहा है अब इसके बाद देखो यहां पर नहीं जगा है यहां पर तुम्हें यहां कर दूँगा यह वन का स्क्वाइर वन ही हो जाएगा बिटा और यह वन का वन ही रहेगा माइनस का टू यह प्लस प्लस अब जूड जाएंगे तो दो माइनस दो बराबर के अब क्या कह सकते हो अब तुम कह सकते हो यह 0 आ रहा है अब नीचे लिख सकते हो यहां पर नीचे लिख लो तूकि सेस फल सूनने आ रहा है आताहां x minus 1 आता x minus 1 पहुपद X स्क्वायर प्लस X minus 2 का एक गुडन खंड है लिख लो चुकि सेजपल सुन्य आ रहा है अता x minus 1 पहुपद X स्क्वायर प्लस X minus 2 का एक गुडन खंड है अधित सर्मा समझ में आ समझ में आ रहा है अल्लह ऑल्लयारो क्या फोका सक्वाइड है क्या है इसकवाइ कुछ नहीं होगा अब बुक वाला कुस्चन पर आजाओ किताब खोल लो पाज 2018 का हो गया पर लिया जो था U exercise 2.4 question number second पर आजाओ 마re exercise 2.4 question number second इस में से कौन-कौन किताब नहीं लिया बताओ मैं और गड़े किताब लिया की नहीं हां किसको बोल रहा हूं पता है मुझे मालूम है जो नहीं लिया है ढेको मेरे बात तो को बुरा नहीं मान कुछान नमबर सिकेंड कुछान नमबर सिकेंड क्या कह रहा है पर स्ट कुछान तो तुम लोग करे लिए हो हम हम देख रहा हूं क्या हो रहा है कुछ आउर होने वाला है सिकेंड में कह रहा है गुडंखंड पर में लागू करके बताये कि निमलिखित इस्तितियों में से परतेक इस्तिति में जी आफ यक्स पी आफ यक्स का इक गुडंखंड है या नहीं है जी आफ यक्स पी आफ यक्स का इक गुडंखंड है या नहीं है यह बताना है चलो बिटा question लिखो पहला first part लिखो यहाँ पर यहाँ पर g of x और p of x दो दिये हैं इनमें हमें गुड़नखंड परमिये लागू करके दिखाना है 2x का cube यह लिखा है p of x बराबर 2x का cube अब प्लस x का square minus 2x minus 1 और g of x भी दिया है बचवा g of x दिया बेटा x प्लस 1 क्या दिया है x प्लस 1 यह आपका दिया गया है इसमें क्या करना है हमें हमें इसमें क्या करना है हमें इसमें गुड़नखंड परमिये को apply करना है हेक्टर थोरम को apply करके बताना है कि क्या g of x इस अफ हेक्टर आफ पॉलिनामियल पी आफ एक्स यह है की नहीं है पैसी दी सी बात है इन चर्चा को जीरो के बराबर कर लो यहां से एक्स कमान निकाल लो मानला के इसमें ठूस दो बस अगर जीरो आ गए तो है नहीं आ गए तो नहीं है समझ रहे हो ना जैसे तुम पढ़ाई करें तो पास हो गए यहीं पढ़े थे फेल ओगे तुम नहीं पढ़े थे लोग यहीं तो समझते हैं न चलो देखो तुबास यादो बेटा पढ़ लो पढ़ लो नहीं तुमको था हम यहां से उठाएक फाइंग देंगे बाहर निखल जाओ गया पढ़ लो पढ़ लो चलो अब क्या करेंगे यह हो गया ठीक है सीधी सी बात है कुछ नहीं करना जादा उपर लिखो एक लाइन लिखलो पहला कुश्चन है वह मैं इधर उदर होता हूं तो यह जूम कर लेता है लिखो यह दी एक लाइन यहां पर लिखलो बहतर रहेगा लिखवाऊं कि न लिखवाऊं दिया गया माना माना पहलें से गया है सब माना गया लिखो लिखो हल लिखो यहां पर हल x प्लस 1 का मैं बहुत पहले बताया हूं यह भी तरीका आप कर लोगे इसमे कोई दिक्कत नहीं है ठीक है बैठा सुनने कैसे निकालते हैं इधर साइड में देख लो एक्स प्लस वन को जीरो के बराबर करते हैं तो एक्स कमान माइनस वनाएगा और यही क्या इसका सुननेक है सिवसी बोड़ाला बच्चा समझेगा जीरो है जीरो आप पलिनोमियल ठीक है इंगलिस में उसको ऐसे ही बोलते है देखो आगे समझो यह जीरो है न तो अब तुम क देखो दिया है न दो यक्स काई स्कायर anh do x काई स्कायर प्लस काई स्कायर थे चाह को लिप ऊथ रहा है यह दी रहा है कि इसमें यक्स कमांद हर जगह किया रखोगे one रखोगे जो उसमें आर deposain माइनस वन इख भो यह में रख दो हर जगह माइनस वन रख दो चलो यह हो जाएगा 2 और यह हो जाएगा 1 और यह हो जाएगा माइनस माइनस प्लस और यह हो जाएगा 1 तो बच्चा यह बताओ जीरो आएगा कि नहीं आएगा यह जीरो आएगा कि ना आएगा मुझे तो नहीं लग राएगा यार दो दो चार एक पांच की भाई कहां से मिस्टेक मार रही है कुश्चन तो सही है ना 2x का square है प्लस x का यह cube है ठीक है square है minus 2x है minus 1 है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है मुझे तो नहीं लग रहा है होगा यह कीब है यह कुछ भी यहां पर कोई मतलब नहीं हे तोह कहोई थीक है तोह कि माइनस में हो जाएय का यह माइनस हो जाएंगे कोई दिकत नहीं है णो प्रोब्लम दो सिंहीं टॉइंस हो जाएंगे चुकी सेसपल जीरो आरहा है नीचे लिखो चुकी सेसपल जीरो आरहा है आता x प्लस 1 x प्लस 1 दिये गए बहुपद दिये गए बहुपद 2x3 इसको लिखना है 2x3 प्लस x का स्क्वाइर माइनस 2x-1 का एक गुडणखंड है जो बोल रहा हूं उसको लिख लेना बच्चा अगर अच्छे से पढ़ना है तो नहीं लिखोगे तो मज़ा नहीं आएगी फिर क्वेश्चन उतना अच्छा नहीं माना जाएगा समझ रहे हो ना कि सब कुछ तो कर लिए हो तुम जैसे मैं एक एक जामपल बताता हूं ना जैसे तुम दाल चावल बना लिए हो तुमको खाना है यह है दाल पकाए हो सब कुछ करे हो थोड़ा फ्राई कर लो और मस्त लग बहुपद लिख लेना पूरा का एक गुड़नखंड है बस हो गया चलो कि यू के गेम मर के मर तुमको मैं क्या कहूं हां बेटा पढ़ लो पढ़ लो भाई नहीं बलक करो इनको यार हां बलक करो बलक करो चलो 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 इस्क्रीन साट हो गया चलो अगला सिकेंट कुष्टन पर चलता हूं अच्छा एक बात बताओ इसमें से कितने बच्चे किताब लिए हैं कि आपके पास NCRT बूक है बेटा हां एंसी आर्टी बूक है आपके पास देखो बूक है तो पाजा नहीं आ रही है हुआ है मुल्य को अ डचालोग को पढ़ना नहीं है को फैलो नाहीँ लड़का लोक को पढ़ना कहा है इसस्को पढ़ना मजा कहा ढाथ है देखो बेटा सिकेंड पार्ट देखो इसका सिकेंड पार्ट क्या कहता है पी आफ यक्स इक्वल देखो पी आफ यक्स इक्वल यक्स का क्यूब प्लस तीन एक्स का स्कॉयर यक्स का क्यूब प्लस तीन एक्स का क्या है यह इसकॉयर है यह इसकॉयर है प्लस समझो मेनत से समझो दिल से और क्या है 3x plus 1 ठीक है यह है इसमें कहरा कि g of x जो है x plus 2 है क्या है बेटा x plus 2 है यह दिया है ठीक है कहरा क्या यह इसका गुड़नखंड है या नहीं है सब्सक्राइब बच्चे मुझे बताओ यह इसका गुड़नखंड है या नहीं है जल्दी बोलो बिल्कुल भी देर ना करो ऐसे मज़ा नहीं आ है यार बिल्कुल भी मज़ा नहीं आ रही जल बता बताओ जल्दी बताओ क्या एक्स प्लस टू इस पूरे पहुपद का गुड़नखंड है गुड़नखंड पर्मिय लगा के बताना है परतीक टेक्निकल बेटा तुम मेरी नजर में हो मिश्टर परतीक तुम्हारे जैसे नालायक लॉंडे मैंने नहीं देखिया तक हाथ तुम दिख कर आयो मुझे चलो यहां पर देखो अब यहां पर क्या लिखोगे जो मैंने पहली लाइन में लिखा था वैसे ही कुछ लिखना है लिख लो हाल यहां पर लिख लो एकस प्लस टू का का तुन्यक माइनस टू है अब सुन्यक माइनस टू कैसे है वो तुम्हें पता है मैं बहुत बार बताए हूं तुम कर भी लोगे कर लोगे न बच्चा देखो यहां पर समझो अब क्या करेंगे हम पी आफ यक्स जो भी दिया है इसी में लाकर के सारा मान रख देंगे बस हो गया हमारा काम खत्म देखो यही तो दिया था हिन ठीक है आप लगे तो फीया सही यह माइनस टू एककल यह माइनस टू का क्यूं अगर यह जीरो हो जाएगा तो सही है जीरो नहीं होगा तो नहीं सही है बस हो गया तो दूना Đड माइनस हैगा और यह मान अ context याइ बार आप ये तीन दूने च्छा पिलसक्त कि गो बैटा माइनस माइनस जुड़ेगा थो माइनस माइनस जुड़ेगा तो आठट हजा कितना चाहएगा चाउदा कितना हो जाएगा 14 हो जाएगा कि इसक्तम कितना जाएगा 14 में आठ्ट और छे कहां गया यह अब यह बाराइक हो जागा 13 जो भाइया यह तो नहीं यह लगो रहा है माइनस वन आ रहा है न टेस्पल तो जीरो आई नहीं रहा है तेजपल तो 0 नहीं आ रहा वच्चा देखो तो का कह रहा है यह 2.4 का question number second का second part देखो यह नहीं होगा आप लोग उत्तरमाला भी मिला लो साथ साथ में उत्तरमाला बहुत बच्चे मिलाते हैं UP बोर्ड वाले हमारे नहीं तो उनको chain नहीं आता है हाँ कि दिकेंड थार्ड और फोर नहीं है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है कि अखिलेश कुमारी समझ में आ रहा है प्रियंका सिंग स्वाती जैप्रकास पटेल मलस लकी रभी संकर हीना रूबी हमने कुछ गलत नहीं किया तुम लोग नलायक हो एकदम सच्ची बता रहा हूं मतलब मैंने पूरा हल भी करा फिर कहरा है कुछ गलत कर दिया पूरा तो हल कर रहा हूं चलो हो गया कोई दिक्कत नहीं है नीचे हो गया dominating della नीचे लिखो नीचे लिखो ंखी सेस्सभल जीरो नहीं आरहा है चूकि सेस्फल सुन्दने नहीं आ रहे है आता हा लाएख्स प्लस टू आता लाएख्स प्लस टू धियेः गया बहुपद दिये गए बहुपद ये बहुपद लिख लेना पूरा का एक गुड़नखंड नहीं है एक गुड़नखंड नहीं है ठीक है? ओके गुड़ निभाया दो निभाया दो समझ में आ रहा है आरा समझ में वनिष्टर गेमिंग आ रहा बिटा तुम्हे भी रमेस गुर्जर ठीक है चलो तो ये हो गया बिटा आपका सिकेंड पार्ट भी हो गया अब मुझे एक बात बताओ इसमें का third part कौन-कौन कर लेगा देखते हैं कौन-कौन हमारे बहादूर से रहे और कौन-कौन लोमडी है लोमडी है तो यह सब है जो chatting वेटिंग कर रहे ही चुप़-चुप़ जेप-जेप लगाई हैं वही रोमडी है वहादूर से रहे वह पढ़ रहें न वह चिटिक प्प्टिक नहीं कर रहें third part देखो third part देखो बेटा क्या कहता है p of x equal x का q क्योच minus four x का square और plus x plus six यह दिया है इसका जो जी आफ एक्स यह जो फैक्टर कह रहा है वो X-3 है क्या है X-3 है तो यह बताओ बच्चा क्या यह इसका गुडणखंड है या नहीं है सभी बच्चे बताओ 2.4 का कोईशन नंबर सिकेंड का पार्ट नंबर थर्ड है दूसरा नहीं था तीसरा हाँ राकेश सिंग कर लोगे कनया कुमार कुईशन नमबर तीसरा का गुड़नफल जिला आएगा जिला नहीं आएगा नलायक जिरो आएगा ठीक है बहुत अच्छे बेरी गुड कम से कम कोशिश तो किया अरे ये खचरों को तो देखो जो करने में लगे हैं है और बात बता भाई साथ मैं पढा तो अच्छे से प्ढम करएं हूं पूरा दिल से पढ़ा रा हूं कि रुमाल नि面 छोड नि aç zen Burak कर रहा हूं अर्ब तुम क्लास को लाइक कर दो निशन तू कर रहा है उटर्पूस。 पर यार और तूरन तो मिनिट का दे रहा हूं चलो हर एक बच्चा लाइक करेगा कलास को तुरंद देर नहीं करना बिल्कुल तुरंद करो चलो चलो तुरंद करो देखो आपकी भी थोड़ी सी responsibility है आप भी अपना responsibility मतलब जिम्मेदारी समझो हम पढ़ाएंगे फ्री पढ़ाएंगे आपको हजार दो चार पेमिंट नहीं करना है लेकिन फ्री का मतलब यह थोड़ी कि तुम एकदम फ्री हो जाओ ना कलास को share करो ना like करो कुछ ना करो ऐसे नहीं मज़ा हाता ना यार अपने दोस्तों में share कर देना चाहिए वाटसाप गुरूप बनाए होगे चार छठी गेम ओम का जो भी कोई भी गुरूप हो सब में बेज दो आखिर उसमें जुड़ी तो किसी की आत्मा ही होगी ना पढ़ लेगा पढ़ेगा तो अच्छा होगा देश बदलेगा समाज बदलेगा तो तुम्हारा भी दुकान चलेगी हाँ चलो जल्दी करो सभी लाइक करो जितने जुड़े हैं तुरंद देर ना करो अटा फट सव के उपर लाइक हो जाना चाहिए तुरंद यूके गेमर बेटर तुम पांच मिनट अराम कर लो तुम अब मुझे पता है कौन कौन नहीं कर रहा है अभी इसमें से जो नहीं करा न मुझे सब मालूम है सब मालूम है कौन नहीं कर रहा है जल्दी करो देर ना करो देखो यार लाइक करने डिफ लाइक नहीं करना ऊपर पर जो अंगूठा का निसान है उसको दबाना है ऐसे नीचे वाला नहीं दबाना है उपर वाला दबाना है अगर पढ़ना चाहते हो ता बाकी तुम कुछ भी करो मुझे कोई फरक नहीं बढ़ता है हाँ चलो तीसरा कुछ न क्या कह रहा है अभी हो गए कर दिये चलो थार्ड कुछ न पर चलते हैं बटा देखो थार्ड कुछ न क्या कह रहा है यहां पर समझो थार्ड कुछ न कह रहां कि के का मान ग्याद कीजिए नियम लिखीती स्थितियों मेंसे प्रते है कि स्थिती में x1-1 पी आफ यक्स का एक गुड़नख Jr. कुछ थोड़ा गुमारा बेट्था दिमाग दिमाग थोड़ा सनकार आई कुछ देखो समझोasion समझोस अभी कोईश्चन नमबर थर्ड कि कहां से मिल गए मुसीब थर्ड थर्ड देखो देखो बेटा कोईश्चन एक बार मैं फिर से पढ़ दूँगा किताब तो तुम लिये होना मैं हेडलाइन नहीं लिखोंगा बड़ी वाली इसमें जो पी आफ यक्स दिया है बाबू वो कुछ ऐसा है यक्स का स्कॉायर ब्लस यक्स प्लस के यह आपका दिया है इसमें कोईश्चन में कह रहा था उपर की परतेक स्थिति में एक्स माइनस वण जो है इसका गुड़नखंड है क्या है एक्स माइनस वण इज फैक्टर आफ दीस एक्वेशन समझ रहे हो ना सचीन चौधरी को एकदम से बलाग कर दो इनके जैसे नालायकों की बिलकुछ जरूरत नहीं है इनके लिए यहीं लेंग्वेश ठीक है ऐसे लोगों को क्या करोगे तुम उधार नहीं सब्सक्राइब चलो देखो समझो तो यह क्या है एक बहुपद है यह इसका गुड़नखंड है यह कह रहा है इसको सिद्ध करो कोईश्चन एक बार फिर से पढ़ देता हूं जो बच्चे एंसी आर्टी बुक लिए हैं वो देख लें कोईश्चन कह रहा है के का मान ग्याद कीजिए जबकि नि इसे एक स्थिति में निमन लिकित इस्थितियों में से ग करते एक स्थिति मेंए एक sells W 1 X माईनस वन लारी ěक कए गुड़न खंड हो गयव्ollen ले अप्यकस का एगुड़न खंड हो टो भीता जो प्य irrigation दिया है वो यही है य는 हमें क्या करना है इसको इसका गुड़न खंड म करके के कमान निकालना है बैसी दिसी बात है लिखो चलो लिखो गुड़न खंड है ना तो हल लिखो यहां पर लिखो यदि यक्स-1 प्याफ यक्स का एक गुड़न खंड है एक गुड़न खंड है तो तो क्या यक्स-1 रखने पर यक्स-1 रखने पर क्या आएगा फाइनल में से इसपल 0 आएगा है ना रखने पर सूनने आएगा यह इसकी कंडिशन है इसको लिख लेना अच्छा लगेगा यह दी एक्स-1 इज आफ फाइक्टर आफ पॉलिनोमियल फी आफ एक्स देन वेन भी पूट दे वेलु आफ एक्स इन दिस पॉलिनोमियल भी फाइंड जीरो देखो इंगलीज थोड़ा थोड़ा बन रही ना नेगी तेड़ा मेडा बोलो कैसे भी बोलो बोलो चलो तो चलो रखके देख लेते हैं परियंका सिंग समझ में आ रहा कुछ आकास कुमार पिकास भिंड निभा चलो देखो तो यक्स कमान रख लो बेटा इसमें ला करके चलो तो उपर लिखी दिया हूं ठीक है यह पी आफ यक्स मैं एक बार फिर से उतार लेता हूं पूरे इज्जत के साथ और जब हम इसमें लाके मान रखेंगे वन तो यह जीरो के बराबर हो जाएगा एटोमेटिक तो पी आफ यक्स नहीं माईनस on रखना है ना वन रखना one उक्वल क्या है यह वन हर जगा जहाँप एक्स है वहाँ one और यह क्या है बच्चा कह रहा है की जब यह मान रखोगे तुम उन तो यह जीरो के बराबर हो जाएगा तो हमें के कमान निकाल के दे दे लेना फट तक से तुरन तो ठीक है, यह 0 के बराबर हो जाएगा, सिक्ना भी बराबर कर सकते हैं जिरो के अधर भी, चलो यह 1 हो गया प्लस 1, प्लस k इक्वल 0 चाया इधर कर लो, चाया उधर मतलब भई हुगा यह 0 के बराबर हो जाएगा यह जूड जाएगा तो K का बैल हो जाएगा माइनस दो कितना आएगा? मनोज यादो सही है राकेश सिंग ठीक है मुकेश एके आपका भी सही है नहीं नहीं ठीक है रूबी दुबेदी सोनाली सोनाली कुमारी ठीक है जो भी तुमारा नाम लेगा उससे हम बलक कर देंगे ठीक है? ठीक है ठीक है ओके गुड बेरी गुड चलो बेटा अब जो भी नाम लेके किसी भी लड़की का कमेंट करेगा मैं उससे पर्मनेंट बलक कर दूगा मैं खुद करोंगा आप किसी से नहीं कर drainage करो 10 यहां वह द्रूशन है पूसे तुरण अबंव लाद करो गए अगर तुम लोग नहीं बंवा करते उन तुम नोlet को बहुआ दूंगा कि किसको बोलत है तुम समध रहा है न जो इसकी ड्यूटि है वह पी ए tam ठीक है बच्चा? ठीक है, very good तो जो भी किसी भी लड़की का नाम लेकर कमेंट करें तुन बलाक करो और एक काम और करो, जो भी गल्स हैं वो लोग पढ़ाई पे सिर्फ ध्यान दें फालतू इन लोग के चकर में ना पढ़ो, इन लोग को जिन्दगी में कुछ करना है नहीं, इनकी जिन्दगी वैसे भी खतम है तो इन लोग को यही करना है, इनको ना पढ़ना है ना किसी को पढ़ने देना है, तो तुम कमेंट के पीछे ना पढ़ो पहल Looking इंग मतलब होने फाला है नहींन को जो करने करने दो को कि पिछे टाइम बेस्ट ना करो चमा minister का कमेंट नहीं करना नहीं तो दो मिनट के अंदर बारी नहीं आएके दुबारा इसलिए खाल दु कमेंड नहीं in the domain इंट में एक कशलो है आचलो पार्ट पे आजाओं अब देखो क्या कह रहा है अब लिखो यार बहुत सारा है तुम लोग पढ़ना चाहता नहीं एक को मैं इतना मेहनत कर रहा हूं मेरा मन कर तुम लोग लतिया लतिया गमार्क भागा दूं सहीं जो कमेंट कर रहा है फालतु का कि लिखो पी आफ एक्स इक्वल तू एक्स काई स्क्वाइर ऐसे ही लड़के होते जो आफ लाइन में आते हैं उनको बहुत बलभय मारा जाता इसलिए फिर उजाते हैं अगले दिन गार जी उनको लेकर आते हैं गुरू जी हमें तो बिना मतलब दुन दिये हम तो बहुत सु बूझमनी है हमारी इनसे हाँ हुँ है लो ठीक है कि टिकेंड डिकेंड आ इसका जो फैक्टर है कि तदीया है और को अधिको बेटा इसका जो सब्सक्राइब अधिया दिया है हां यह माइनस वॉन सब का वही दिया है अलग यह बहुत अच्छे देको कोई फालतू कमेंट करें क्योंकि दो मिनिट के अंदर तुम कमेंट दुबारा नहीं कर पाऊगे इसलिए फाल तो नहीं करना मतलब की बात पूछोगे हमसे हम बताएंगे इसलिए फाल तुम कुछ मत लिखो क्योंकि तुम एक बार लिख दिए तो दो मिनिट के अंदर दुबारा नहीं कर तो बिटा इसमें कह रहा है कि X-1 इसका क्या है ये गुड़नखंड है तो हमें के कमान निकालना है जो अभी-भी मैंने लिखा था तो उसी को फिर से लिखोगे जो अभी-भी मैंने लिखा था क्या लिखा था निचे लिख लोब मैं लिखोंगा नहीं यदि X-1 यदि X-1 दिये गए बहुपद दिये गए बहुपद 2X-2 प्लस KX प्लस अंडरूट 2 का एक गुड़नखंड है एक गुड़नखंड है तो X इक्वल 1 रखने पर 0 होगा इतना लिखने के बाद क्या करोगे इतना लिखने के बाद फटा-फट इसमें लाके मान रख लोगे अब मैं लिखूंगा नहीं क्योंकि मैं एक बार लिख के बता दिया हूँ जैसे पहले में बताया हूँ, ऐसे तुम सब में कर लोगे तो बेटा यहाँ पर 1 रखोगे, हर जगा 1 रखोगे यह k into 1 यह एंडरूट 2 इसमें प्लस है भाईया, यह अबचिन भी लगाओ ना, यह ठीक है? तो फाइनल में क्या होगा? जब इसको मान हम रख देंगे तो यह 0 के बराबर आ जाएगा यूँ हो जाएगा? क्योंकि हमने सेस्फल पर्मिय में यही पढ़ा है पढ़, आप, पढ़, पॉन पर्मिय में पढ़े हो बखी बच्च्पन में वैसे भी पढ़ते आयों नहीं जब यह मान रखो गे बिटा तो यह क्या हो जाएगा जीरो के बराबर हो जाएगा हां यह जीरो हो जाएगा फाइनल में तुम जब के का बैलू निकालोगे इसे ऐसे भी कर सकते हो एक उत्तर यह भी हो सकता है एक उत्तर तुम यह भी लिख सकते हो अगर इसमें माइनस वन से क्या करो भाई सब माइनस हो जाएगा का इसमें कोई प्लस का चिन्न नहीं था कहीं नहीं था ठीक है इसका एक उत्तर ये भी हो सकता है अगर तुम माइनस वन इसमें से कामन ले लो तो माइनस वन अगर तुम कामन ले लो तो ये दो प्लस अंडरूर्ट दो भी हो सकता है तो इसमें से दोनों हो सकता है देखो अंसर अंसर में क्या दिया है ये कवान निकालना है ना थिक है ओक है और अनिमेज तुमें काहे को दर्द हो रहा तशिया पाड़ लो इसका स्क्रेंसर्ट लेनो इस काmanघ पट्ली स्कुरिंसर्ट लेनो हो गया ओक है तो तुम इसको भी कर सकते हो इसको भी कर सकते है तुमña है alakse से बनाया इस्त्रा बाकी उपर वाला कblem ठीक है कोई दिकत नहीं है इक न ऊपर वाला इंचे AH सबobsे से आसान रहेखा फाल निकरना पड़ेगा कामन का मतलभ क्या होता बेटा बेशिक ऊसके लिए बेसिक पड़ोगो तब पता चलेगा तुम्हें पढ़ें कभी तुम कभी फढ़ते है नहीं बेसिक की बात छूड़ो जो बच्चे कमेंट नहीं कर पा रहे है तरफढ़ा रहे हैं वो चैनल को तुरन सबस्क्राइब कर ले बेटा क्योंकि तुम सबस्क्राइब कि अभी वी नहीं कर पा होगे जल्दी कर लो तुरन जो बच्चा कमेंट नहीं कर पा रहा वो चैनल को तुरन सब्सक्राइब कर ले भाई देखो रात का साथ बजे वाला जो साहिम है इसमें बावन पर्सेंट लोगों ने कहा है कि वो नहीं देख पाते हैं इसक्रिंसाट ले लो हो गया मैं हटता हूं सामने से नीचे वाला इसको मिटा दो आपके बुकों में यहां तक नहीं करेंगे कोई यहीं तक छोड़ देंगे यहीं तक हो गया ठीक है चलो आठ बज गया का तो कलास को बंद कर दिया जाया पढ़ाया जाया क्या कह रहे हूं आठ तो बज गया हां बंद कर आ जाया पढ़ाया जाया भी और पढ़ोगे जोनाली सभी बायज को क्यों बोला बताओ इमांसु बेटा इसलिए तो पांच मिनट का होल्ड कर रहूं न तुम्हें इसलिए कर रहूं दूसरे लिए थोड़े सभी स्क्रीन साथ ले लिए आगे बढ़ें नब्या गुपता और पढ़ाया जाया भी और पढ़ाया जाया ना वन मौर चलो तो बिटा थार्ड के जो तीन पार्ट थे नहीं दो पार्ट अभी हुए न इसमें दो पार्ट अभी और हैं अब इनको तुम खुद से करोगे मैं नहीं बताऊंगा तुम लोग कुछ कर नहीं रहें अपने से मैं बेवकूप थोड़ी हूं एक एक कुश्चन करवा दूं सब छपवा दूं तुम कुछ ना करो आठ बजे कुछ था क्या नौ बजे है न बहुत ज्यादा देर पढ़ाना भी कोई मतलब नहीं है तो बैटा देखो होमवर्क है आज के लिए होमवर्क है होमवर्क देखो लिखलो मैं बता रहा हूं तरीका समझो तुम सभी होमवर्क लिखो पहले होमवर्क क्या है इक्सरसाइज 2.4 पॉस्टन नंबर फ़र्स्ट सिकेंड और थार्ड आल पार्ट इसको करोगे तब ही हल करोगे मैं होमवर्क एक दिन चेक करूंगा सब्ता में मंगवाऊंगा वाट्सप नंबर दूंगा अलग से अपना प्रफनल नंबर ठीक है यह होमवर्क एक दिन में नहीं चेक करूंगा आज दे रहा हूं तो मैं कल नहीं करूंगा मैं हर दिन होमवर्क दूंगा सटर्डे या संडे में किसी दिन टाइम निकालूंगा उस दिन मैं आपको लाइब में नंबर दूंगा अपना अलग से उसमें चेक करूंगा एक एक जो सेशन है वो यहीं पेंड करते हैं सभी जितने भी हमारी इस्टूडेंट की टीम है सभी जल्दी से कलास को लाइक कर दें देर ना करें बिल्कुल भी और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें जिससे की ज्यादा फे ज्यादा कलासे उन्हें मिल सकें यूटूब पे सब कु कि यहर भी रोज होती है कि इस तो कलास बंद करने के पहले एक बात यहां पर सुन लो जो बच्चे पीछे की कलाफ नहीं देख पाए हैं बेटा वह समझें आपर आप सभी टेली गराम जानते हो हां कि स्पेलिंग देख लो तेली गराम पर जाके पीबी आर स्टेडी का चै तक कि जितनी भी कलास चली है इस टेली गराम चैनल पर तुम्हें सब मिल जाएगी सारी इकठा सारी कलास इकठा मिल जाएगी बाबू ठीक है और अगर तुम यह नहीं जानते कि टेली गराम क्या है कैसे जोईन करें कुछ नहीं जानते हो यूटूब पर सर्च करना जानते बताया गए उन वीडियो में से सबसे उपर रहे गा उसको देख ले लेना इस वीडियो में सब बताया गया है टेली गराम क्या है कैसे जौइन करते हैं क्लास कैसे मिलती है सब बताया गया है ठीक फिर आज का justification नहीं करेंगे आप लोग यह बताओ कौन कहां से जुड़ा है कौन कहां से जुड़ा है जैसे कलास परियाग राज उत्तर परदेश से होती है तो आप लो कहां से हैं बोलो तो क्लास परियाग राज उत्तर पर्देश से होती है आप लोग कहां से हैं एक बार बताओ तो थोड़ा दो मिनिट देखता हूं बड़ा मज़ा आता है न क्या 7 पीम क्लास का टाइम ठीक है आप लोग क्या कहते हो क्या है कि साइंस का क्लास सुबह साथ बज़े देखना जरूर सभी ठीक है साइंस का क्लास सुबह साथ बज़े जरूर देखना बिटा ठीक है न बिनोद मियुजी कह रहे हैं इतना मेहनत करते हैं मैं प्रेयर करूँगा आपका परिवार अच्छा रहे हैं आप इसी तरह पढ़ाते रहे हैं अपने भविस से में बड़े से बड़ा टीचर बनिये बिनोद जी दिल की गहराईयों से आपका सुक्रिया आप ही लोगों की प्यार से तो हमें यहां पे खड़े हैं पाकी कहां इस दुनिया में कौन किसका होता है तो भाई बिहार से जुड़े हुए हैं हमारे साथ बहुत सारे बिहारी हैं जिन में से लौकुस कुमार एक हैं हाजीपूर से हैं बंटी यह भी बिहार से ही हैं सहारनपूर यूपी से अरेन तिवारी हैं, वहीं बीलपी मुजीक, राज़ास्थान के भीलवाडा जिले से हैं देखो वेटर राजय और जीला दोनों बताओगे, तभी हम पढ़ेंगे राज़य और जीला दोनों बताओगे तभी पढ़ेंगे, सिर्फ एकेले नहीं मदपूरा से जितेंज जी जुड़े हुए हैं परतावगड़ी उपी से आधित दुबंसी हैं वहीं रीसुतिवारी रीवा की मध्यपरदेश से जुड़ी हैं और आगरा के उत्तर परदेश से आधित परिहार पड़ रहे हैं मनोज कुमार बकसर विहार से जुड़े हैं एके जूंड बोल रहे हैं सिदर्थ अंगरवाल उत्राखंड के कोटवार से हैं सिदर्थ नगर से रोहित है और संकेज जी विहार के भागलपूर से हैं हीना साउच तिसगर से हैं ललिदपूर के उत्तर पर्देश ललिदपूर से अंकुल परजापती हैं नाब्या यूपी कानपूर से हैं मीरा वारमंकी उत्तर पर्देश से हैं पर्तिक नलायक कोभी तक कोनो बलाक नहीं करा मैं कर देता हूं इसे चलो कीता मौर्या यूपी आजम गडज से हैं और देव मंअल भी भुपाल मध्य परदेश से हैं जै महाकाल यूपी जॉपी जॉपी के संबल से सुनील यादो जी पढ़ रहे हैं कोंडा से सोनू ड्यूड दूबे स्वरी इन्हों की स्पेलिंग भी गलत है मैं गलत पढ़ भी रहा हूं पेटे तुमारी स्पेलिंग गलत है साही कर लो है रभी यादो अमेटकर नगर यूपी से हैं पुषकर पांडे बस्ति उ जुड़ी हुई हैं अंकित भी जुड़े हैं भारत देश से ही हैं किर्फना जी यह महराष्ट्रा से हैं जिला इनका है पूने मुन्ना कुमार यूपी के आजमगड से हैं सोनु परजापती फैजाबाद मतलब की आयोध्या उत्रपरदेश से हैं हिमानसु भी कानपूर से नरेश रजस्तान से हैं और ठीक है सभी बच्चे जुड़े हैं पूरे सब इंडिया वाले ही हैं अभी के वाल इंडिया वाले हैं ठीक है अच्छा है तो पूरे भारत देश से बच्चे जुड़े हैं दूर दूर से अच्छा लगता है थोड़ा सा आप लोग थोड़ा औ कि अभी आप देख रहे हैं भारत देश के साथ राज्जी के बच्चे हैं तो कोशिस यह होनी चाहिए कि आने वाले महिना दो महिना में पूरे आल इंडिया के थोड़ा सा रुखना कि अभी आप देखो यहार इंटरनेट थोड़ा सा डिश्टर हो जाता है तो आप लोग जाना नहीं ठीक है इंटरनेट थो डिश्टर वह था तो चलो ठीक है आज का कलास बंद करते हैं टाइम भी हो गया है ओबर हो गया है सब कुछ ठीक है बच्चे फिर कोई दिक्कत नहीं है भाल बहुत थेंक्यूं आप सभी को सिल से धन्यवाद सभी कलास को जादा फ्य क्यादा सेर करें और लाइक करें आपकी साइन्स की क्लास सूब्ह भगी साथ बज़े से बच्चे याद रखना सूबह साथ बज़े से जरूर देखना वाटसाप याधो जी आप ठीक है शुबह हो गई है पड़िये लिखिया है अब शुबह हो गई है तो चले फिर बंद करा जाए कुछ चाय पानी मिलेगा काब कि दो फिर बहुत बहुत थैंक्यू आप सबी को बंद करते हैं चलो ठीक है